जैहंक, नमजकार, मैं हूँ अजे अगर आपको लकड़ी में जोएंट लगाना है जैसे कि आपको ज्यादा चोड़े दिलहे मनवाने और उतरी चोड़ी यह नहीं लकड़ी मिल लई आपको तो उस condition में आपको किस chemical का use करके आपको दिलहा चोड़ा करना है एनि कि joint लगाना है इसको आप बाहर भी use कर सकते हैं दिलहे को जो भी joint आप लगाएंगे और अंदर side भी use कर सकते हैं और पाने उगरा से भी कोई effect नहीं पड़ेगा joint नहीं खुलेगा तो सारी detail बाते मैं आप लबस में joint करने के लिए आम तोर पे फेपी कोल का use होता है और वह best है अच्छा भी है बट अगर आपको और ज्यादा मजबूती चाहिए और दो पट्रे हैं चोड़े चोड़े उनको joint करना है तो वहां पे फेपी कोल का use करने की जरुवत नहीं है और अगर आपका बाहर का दोर लग रहा है और आपने दिलेह वाला दोर बनवाया वहां पे joint लगवाया है और उसमें फेपी कोल लगवाया है तो पानी पढ़ने पर कुछ समय के बाद वो जो फेपी कोल है वो अपनी जो ताकर सकती होती हो खो देता है तो इसलिए भाई दोखो अगर वहां पे यू अब बहुत लोग बोलते हैं तो इनका उपयोग आप उड में कर सकते है हाई क्लास जोइंट के लिए बहुत ही बहतरीन जोइंट के लिए इसका उपयोग कर सकते हैं हाँ यह चीज है कि यह महंगा बैठता है बट आपको इनको उसी जगे पर यूज करना है जैसे कि बाहर जैसे की दिलहे का ज्वाइंट लगाना हुआ जैसे की मोटे मोटे पटरे जोडने हुए तो उस कंडिशन में जो इनका उप्योग करना है और यह वाली पिने जो है आपको मार्केट में मिल जाएगी छेद करके बराबर से जो है आप पिने बैठाल दीजेगा और इसमें भी पॉन्टाइट या एरल्डाइट लगा लिजेगा हमने फेविकोल लगा दिया है पर यह गलती आप मत करिएगा इसमें भी एरल्डाइट या बॉन्टाइट आप लगवाईएगा अगर बाहर का डोर है आपका तो वन्ना फेविकोल का अंदर का डोर है तो फेविकोल से भ पर काम करवाईए तो मेरे हिसाब से आपको समझ में आ गया होगा कि आगर आपको जॉइंट लगवाना दिलेह का जॉइंट लगवाना या मोटे-मोटे पटरों को एक साथ में जोड़ना है तो इस तरीके से आप कर सकते हैं और जॉइंट भी कई परकार के लगते हैं अगर आप चैनल को subscribe के रहेंगे तो आगे चल के और भी knowledge में आपको provide करवा दूँगा एक joint होता है grip वाला और एक ये pin वाला होता है और एक आता है जो jointer पत्ती उसको बोलते हैं उससे भी joint आपका मजबूत हो जाता है बट मेरे हिसाब से भाई ये सबसे असान और best और मजबूत त हैं दो